Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Oswaal का NCERT workbook class 1 hindi का chapter 15 mai bhi. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास Oswaal का NCERT workbook नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। chapter 15 है mai bhi, ठीक है। तो देखिए इसमें दिया हुआ है पहले तो आपको पाठ के विषय में, ठीक है। पाठ के विषय में एक बत्तख का बच्चा और मुर्गी का चूजा दोनों बाहरी दुनिया देखने निकले। उन्होंने रास्ते में केचुआ, तितली देखे। पानी देखकर बत्तख का बच्चा तैरने लगा और चूजा डूबने लगा। अंत में बत्तख के बच्चे ने चूजे की जान बचाई तथा पानी से बाहर निकाला, ठीक है। तो ये था पाठ में, यानी कि छोटा सा समरी जो लेसन में आपने पढ़ा है, बस छोटा सा दिया हुआ है कि आपको पूरा चैप्टर समझ में आ जाए। उसके बाद है इसमें अभ्यास कार्य 24, ठीक है। नाम दो। अब देखिए किसी भी चीज़ का नाम देना होता है, जैसे अलग सा नाम अगर देना चाहते हैं तो इसमें ही पूछा जा रहा है कि चूजा बार बार बत्तख के बच्चे की नकल करता रहता था, उसे चिढ़ाने वाला एक नाम दो। जो नकल करने वाला रहता है तो उसे क्या नाम देंगे आप? नकलची, ठीक है। जो नकल करते रहता है दूसरे का तो नकलची हम लोग ऐसे भी बोलते हैं, तो नकलची चूजा, ठीक है। आ, क्या डूबेगा क्या तैरेगा। अब देखिए इसमें क्या डूबेगा क्या तैरेगा, ठीक है। तो ये देखिए ये जो टहनी है ये तैरेगा, ये पत्थर डूबेगा, तो ये आप इसके ऊपर लिखेंगे, ठीक है। टहनी ये तैरेगा तो तैरेगा लिखेंगे, पत्थर डूबेगा, पत्ता तैरेगा। और ये रोल जो है ना, ये, आ, ये लकड़ी का टुकड़ा है, ये भी आपका आ, तैरेगा, ठीक है, ये भी तैरेगा, ठीक है। इस तरह से जो तैरेगा वो लिखेंगे और जो डूबेगा वो भी लिखेंगे। आप करके देखो और निशान लगाओ। चीज़ें, ठीक है, इधर चीज़ें हैं और इधर डूबेगा तैरेगा, तो क्या डूबेगा क्या तैरेगा। चौक, चौक क्या करेगा? चौक डूब जाएगा, ठीक है, तो हम टिक लगाएंगे। पत्थर डूब जाएगा, टिक लगाएंगे, ठीक है। इसके बाद है रुई, तो रुई क्या करेगा? रुई तैरेगा, टिक लगाएंगे। कागज़ तैरेगा, ठीक है। टहनी भी तैरेगा, पेंसिल भी तैरेगा और छिलनी, छिलनी भी तैरेगा, ठीक है। ये सब चीज़ तैरेगा, तो इसमें हम टिक लगाएंगे, ठीक है। तो आपका workbook कंप्लीट हो चुका है। छोटा सा workbook था, कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.